अगर वर्तमान में खुश रहना चाहते हो ना तो दोस्तों, अपने अतीत का पछतावा और भविष्य की चिंता को छोड़कर मेहनत करना प्रारंभ कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य vasudev mishra आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा खास और विशेष कार्यक्रम साबित होगा। आज हम चर्चा करेंगे दैत्य गुरु शुक्र के राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। जी हाँ, 7 मार्च 2024 की प्रातः सात बज के नौ मिनट पर आकर्षण, दाम्पत्य, सौंदर्य, ऐश्वर्य, वैभव, कला, गीत संगीत के प्रतिनिधि ग्रह शुक्र अपनी वर्तमान वायु तत्वीय राशि makar rashi को छोड़कर अपने परम मित्र शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जहां कि वो 31 मार्च 2024 की शाम तक रहेंगे। उसके पश्चात पुनः राशि परिवर्तन करके अपनी उच्च राशि meen rashi में प्रवेश कर जाएंगे। तो ऐसे में बड़े विस्तार के साथ जानने का प्रयास करेंगे कि दैत्य गुरु शुक्र अपने परम मित्र शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि में गोचर करते हुए किस प्रकार से आपको परिणाम प्रदान करेंगे। शुक्र के इस गोचर काल के दौरान आपके जीवन में कौन-कौन से बड़े परिवर्तन हो सकते हैं, किन-किन क्षेत्रों से विशेष तौर पर आपको सफलता की प्राप्ति होगी, वहीं कौन-कौन सी बातों का इस गोचर काल के दरमियान आपको विशेष ध्यान रखना है और शुक्रदेव के इस गोचर प्रभाव को और ज़्यादा बेहतर परिणाम प्रदायक बनाने के लिए क्या उपाय आपको करना चाहिए, ये तमाम प्रकार की जानकारी आज के इस ज्योतिष के कार्यक्रम में आपको बताएंगे। इसलिए कार्यक्रम को बिना मिस किए अंत तक देखने का प्रयास कीजिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो वीडियो में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, जहां से आप व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर डायरेक्ट फ़ोन कॉल के थ्रू अपॉइंटमेंट लेकर अपनी जन्म कुंडली का विस्तार पूर्वक अध्ययन करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर गोचर कुंडली की स्थिति को समझने का प्रयास करें तो इस समय गोचर कुंडली में राहु meen rashi में संचरण कर रहे हैं, जो देवगुरु बृहस्पति की साधारण राशि होती है और देवगुरु बृहस्पति स्वयं अभी mesh rashi में संचरण कर रहे हैं, जबकि शनिदेव भी अपनी खुद की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में चल रहे हैं। तो यहाँ पर शुक्र और शनि की युति बनेगी और यह जो युति बनेगी ना दोस्तों, यह एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरे 30 साल के पश्चात बन रही है। और धन के कारक देवगुरु बृहस्पति के साथ शुक्र और शनि दोनों के दोनों ग्रह तीसरे ग्यारहवें यानी कि लाभ का संबंध बनाएंगे। इसे अत्यंत ही श्रेष्ठ कहा जाता है। वैसे देखा जाए तो शनि और शुक्र आपस में मित्र ग्रह हैं, परंतु शुक्र जितना देवगुरु बृहस्पति की राशियों में श्रेष्ठ फल देते हैं, उतना श्रेष्ठ प्रभाव वह मकर और कुंभ में नहीं दे पाते। विशेष करके मकर में, कुंभ में तो फिर भी उनका प्रभाव बहुत हद तक श्रेष्ठ होता है। और यहाँ पर गोचर कुंडली में एक और बात आपको समझनी होगी। देखिए, मंगल अभी आने वाले दिनों में राशि परिवर्तन करेंगे, लेकिन जब तक मंगल राशि परिवर्तन नहीं कर लेते हैं तब तक राहु और मंगल ये दोनों के दोनों ग्रह, क्योंकि पीछे makar rashi में मंगल और आगे meen rashi में राहु, ये दोनों के दोनों ग्रह शनि और शुक्र को पाप मध्यत्व में डालेंगे। हालांकि इस युति पर और किसी अन्य पाप ग्रह की दृष्टि नहीं पड़ेगी और गुरु के साथ इन दोनों का लाभ का संबंध, तो ऐसे में पाप मध्यत्व में होते हुए भी काफ़ी हद तक श्रेष्ठ परिणाम आपको प्रदान करेंगे। देखिए, जब भी कोई ग्रह अपनी उच्च राशि में होता है तो वह अपना अत्यंत ही श्रेष्ठ परिणाम प्रदायक साबित होता है। ठीक इसी प्रकार जब भी कोई ग्रह उच्च अभिलाषी होता है, यानी कि अपनी उच्च राशि में जाने की अभिलाषा रखता है, तो भी वह अत्यंत ही श्रेष्ठ परिणाम प्रदायक होता है, जो अभी शुक्र के साथ देखने को मिलेगा। जी हाँ, शुक्रदेव meen rashi में उच्च के होते हैं, इसलिए कुंभ राशि में शुक्रदेव को उच्चाभिलाषी माना जाता है। और ये उच्चाभिलाषी शुक्र पूरे तीस साल के पश्चात शनिदेव के साथ युति बना रहे हैं, जो अपने आप में ही अद्भुत कहा जा सकता है। देखा जाए तो आप लोगों के लिए, यानी कि वृषभ राशि के जातकों के लिए शुक्रदेव का यह राशि परिवर्तन गोचर कुंडली में आपकी राशि से दसम भाव में हुआ है। दसम भाव किस चीज़ का होता है? तो मूल रूप से दसम भाव आपके कर्म क्षेत्र का, आपके करियर का स्थान होता है। तो ऐसे में दसम भाव में गोचर करते हुए शुक्र देवगुरु बृहस्पति के साथ, जो आपके हैप्पीनेस और आपके वेल्थ के कारक होते हैं, उनके साथ तीसरे ग्यारहवें का संबंध बनाएंगे, जो बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है। जी हाँ, आपके लिए यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए शुक्रदेव आपकी राशि के स्वामी भी बनते हैं और आपके छठे भाव के भी स्वामी बनते हैं, यानी कि षष्ठपति बनते हैं। तो देखा जाए तो दसम भाव में शुक्र को उतना श्रेष्ठ और अच्छा परिणाम प्रदायक तो नहीं कहा जाता, इसके पीछे कारण भी है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर शुक्र सर्वथा दिग्बल से विहीन हो जाते हैं और छठे भाव के भी अधिपति बनकर के गोचर करेंगे दसम भाव में। और छठा स्थान किस चीज़ का होता है? तो आपके रोग, ऋण, शत्रु और प्रतियोगिता, आपके कंपटीशन का होता है होता है। तो कहीं ना कहीं आपके कार्य क्षेत्र में थोड़ी प्रतियोगिता बढ़ने वाली है, थोड़ा जोखिम बढ़ने वाला है। हो सकता है आपको अपने कार्य क्षेत्र में ऐसा महसूस हो कि आपको अपने काम में एक प्रकार की उलझन आ रही है, परेशानी आ रही है, लेकिन इससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि यह गोचर आपके लिए नुकसानदायक नहीं बल्कि ज़बरदस्त फायदेमंद साबित होगा। जी हाँ, शुक्र का यह राशि परिवर्तन आपको आगे बढ़ाने के लिए हुआ है, लेकिन व्यापार के क्षेत्र में आपको थोड़ा सा हर पक्ष का, हर परिस्थिति का अच्छे से निरीक्षण करके ही आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए, तभी आपको अपने व्यापार में विशेष सफलता और लाभ की प्राप्ति होगी। और शुक्र के इस राशि परिवर्तन का असर तो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा कि जो लोग विदेश से जुड़ करके काम करना चाहते हैं, विदेशी कंपनियों के साथ जुड़ करके कार्य करना चाहते हैं, उन्हें अवश्य ही शुक्र के इस गोचर काल के दौरान विशेष सफलता और लाभ की प्राप्ति होगी। और अगर आप कहीं किसी भी प्रकार से कोई नया बिजनेस व्यापार भी शुरू करना चाहते हैं तो भी आपके लिए शुक्र के इस गोचर को बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है। जी हाँ, शुक्र का यह गोचर आपके कर्म क्षेत्र में, आपके करियर भाव में अवश्य ही आपके करियर में बूस्टिंग प्रदान करने वाला साबित होगा। यानी कि आप समझ सकते हैं, आपके करियर के दृष्टिकोण से शुक्र देव का यह गोचर अत्यंत ही श्रेष्ठ साबित होगा। जी हाँ, आपको हर प्रकार से अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए कुछ नए मौके, कुछ नए अवसर प्राप्त होंगे। अगर किसी भी प्रकार की परेशानी पहले से आपको अपने कार्य क्षेत्र में फेस करनी पड़ रही थी तो उस परेशानी से आपको काफ़ी हद तक राहत मिलेगी और कहीं ना कहीं यह गोचर जीवन साथी के साथ भी आपके रिश्तों को मधुर बनाने वाला साबित होगा। जीवन साथी का पूरा सहयोग आपको इस गोचर काल के दरमियान प्राप्त होने वाला है और कहीं ना कहीं आपके लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी शुक्र के इस गोचर को, राशि परिवर्तन को अत्यंत ही श्रेष्ठ कहा जा सकता है। लेकिन इस समयावधि में आप जितना ज़्यादा हो सके वाद विवाद से बचने का प्रयास कीजिए और किसी भी प्रकार के अनैतिक कार्य से भी आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। साथ ही साथ वाहन चलाते समय सावधानी बरतें। कहीं ना कहीं इस गोचर काल के दौरान आपके पिता की सेहत में भी गिरावट देखने को मिलेगी, इसलिए उनके स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना पड़ेगा। कुल मिलाकर के देखा जाए तो आप सभी वृषभ राशि वालों के लिए यह जो गोचर है शुक्र का ठीक ठाक रहने वाला है, उतना अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन ठीक ठाक परिणाम आपको प्रदान करेगा। इस गोचर प्रभाव को और ज़्यादा बेहतर और सकारात्मक परिणाम प्रदायक बनाने के लिए रोजाना गाय की सेवा कीजिए, गाय की पूजा कीजिए। जी हाँ, खास करके गुरुवार और शुक्रवार के दिन आप गाय की पूजा करते हैं, गाय को हरा चारा के साथ गुड़ खिलाते हैं, तो इससे अवश्य ही शुक्र का यह जो गोचर है आपके लिए अत्यंत ही श्रेष्ठ परिणाम प्रदायक साबित हो जाएगा। जी हाँ, तो दोस्तों हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक नए और ताज़ा एपिसोड में। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।